हलो फ्रेंड कुछाम दीर उमीद है आप लोग खैरियस होंगे पिछली वीडियो में हमने जो बैक्ग्राउंड से रिलेटिज जो भी इसकी प्रॉपर्टीज थी हमने वह डिसकस की थी यह आज हम जो डिसकस करेंगे वह बैक्ग्राउंड शॉर्ट है इसमें हम मल्टिपल ज सिंगल प्रॉपर्टी में यूज कर सकते हैं तो आप जैसे यह देख रहे हैं वैल्यूज इसमें हम बैक्ग्राउंड कलर की वैल्यूज यूज कर सकते हैं बैक्ग्राउंड इमीज को यूज कर सकते हैं बैक्ग्राउंड रिपीट की वैल्यू को यूज कर सकते हैं बीच में से तो कोई इशू नहीं है अगर जैसे कि मैं यह background color लेता हूँ और फिर position ले लेता हूँ तो कोई मसला नहीं है या background image लेता हूँ और attachment or position ले लेता हूँ और repeat नहीं देता तो इसका कोई इशू नहीं है इसके बाद लेकिन सीक्वेंस यही होना चाहिए इसका तो चलते हैं मैं आपको दिखाता हूं फिर यहां पे मैंने डिब लिया वह उसमें मैंने एक इमिज सेट की वी है जैसे कि आप यह देख सकते हैं यह मैंने शॉर्ट हैंड वैल्यू इसमाल की वी है तो मैं आपको एक और चीज दिखा देता हूं उसमें कि अगर मैं बैक्ग्राउंड की जो प्रॉपर्टी है उससे नीचे बैक्ग्राउंड साइज को यूज करता हूं आप देखिएगा कि यह इमिज जो है इसका साइज जो है 200 पिक्सल हो जाएगा यह देखें अगर इसी चीज को मैं बैक्ग्राउंड की जो प्रॉपर्टी है उससे उपर इस्तमाल करूंगा आप देखिएगा कि इस पर कोई असर नहीं पड़ता तो इसको दिहान में रखन लाजमी है क्योंकि यह वैल्यू शॉर्ट हैंड वैल्यू में नहीं आती यह प्रॉपर्टी तो हमें इसको अलग से यूज करना पड़ता है तो अब जैसे के यहां पर मैंने इमिज सेट की वी है और इसका साइज दे दी अब मैं इसको नो रिपीट की जो है वैल्यू दे देख रही है आ चुकी है इसके बाद यहां पर बैग्रोंड कलर की जो है मैं वह आपको दिखा देता हूँ यह देखें एक कलर भी अपलाए हो गया है और इस तरह मैं इस कलर को रैट कर देता हूँ और इमीज भी सेट है देख रहे हैं आप यह हमने तीन प्रॉप्टीज एक ही सिंगल प्रॉप्टी में हमने यूज कर ली है इसके इलावा मैं यहां पर जो है अटेच्मेंट वाली वैल्यू भी इस में दे लेता हूँ यानि के हम attachment क्या चाते हैं अगर मैं fixed कर दूँ तो आप देखिएगा यह देखें यह image fixed हो गई है क्योंकि यह background के उपर चले वी होगी तो इसलिए आपको नजर नहीं आरी मैं इसको size जो है center center कर देता हूँ इसकी position जो है center center कर देता हूँ देखें यह center में आगी image अब मैं इसको जो है fixed कर देता हूँ यह देखें यह fixed भी हो चुकी है image देखें आप div में अगर मैं fixed हटा दूँ तो आप देखिएगा यह देखें तो इस तरह हम एक ही just property में multiple values देखर तो इसको short कर सकते हैं आपने देखा लेकिन इसकी sequence यह होनी चाहिए अगर sequence आगे पीछे होगा तो फिर गड़बर हो जाएगी यह work नहीं करेगी तो दोस्तों यह थी background की property यह पिसली जो हमने यह 5 properties अलग अलग देखी थी यह उनकी short hand property है तो अमीदे आपको यह video पसंद आ आदमी प्रेस करें ताकि आपको next video का notification मिल सकें तो मिलते हैं फिर next video